हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, कुछ एक्सपेक्ट यानी कुछ पर्सन्स की जिनकी वीज़ा एक्सपायर हो चुकी थी उनकी ऑटोमेटिकली एक्सटेंड हो गई है अंटिल 9 December. जी हाँ दोस्तों, अब देखना यह होगा क्या ये सभी के लिए हुआ है, कुछ पर्सन्स के लिए हुआ है या सिर्फ दुबई होल्डर्स के लिए हुआ है। ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा चेकआउट करेगा। चलिए वीडियो को आगाज़ करते हैं। और एक गुड न्यूज़ और है, जिनकी वीज़ा एक्सपायर हुए छः मंथ से ज़्यादा हो गए हैं वो भी ट्रैवल कर सकते हैं। कैसे ट्रैवल कर सकते हैं सारा इस न्यूज़ में आपको बताऊंगा। ये बिल्कुल ही लेटेस्ट अपडेट है। चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा जो लेटेस्ट जॉब्स हैं वो वेबसाइट पर पोस्ट हो चुकी हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पहला लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, Dubai travel expire residence visa of some expat automatically extended until nine December. ठीक, पूरी न्यूज़ को पढ़ते हैं। Many resident those visa had expire has been granted automatically visa renewal. ध्यान रखिएगा, कुछ यानी कि कुछ को ग्रांट कर दिया गया है, बहुत अच्छी बात है ये। Some expertise in Dubai whose residential visa expire will they have standard, मैंने काफ़ी टाइम से वो फंसे हुए थे, उनको ऑटोमेटिकली एक ग्रांट मिल गया है गवर्नमेंट के साइड से अंटिल नाइन्थ ऑफ दिसंबर। हम देखना ये होगा क्या ये सभी के लिए है। चलिए पूरी न्यूज़ को पढ़ते हैं दोस्तों। Many residents whose visa expire after UAE put in the place suspension on inbound travel. जब से ये चक्कर हुआ था जिसकी एक्सपायर हो गई थी, अब कुछ को मिला है, ठीक, काफ़ी लोगों को जाना भी पड़ रहा था वगैरह वगैरह। अब जिनको चेक करना है, जिनके जिनके पास यूएई का वैलिड वीज़ा नहीं है, एक्सपायर हो गया है, वो यहाँ पर क्लिक करके इस पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। इस पूरी आर्टिकल के लिंक नीचे डाल दूंगा, जल्दी से चेकआउट करिएगा। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपकी वीज़ा भी ठीक हो या नहीं, आपको भी ग्रीन सिग्नल मिला है या नहीं। Resident stranded abroad holding expire visa, travel agent also confirm these report. ठीक, लेकिन आपको G D R F A approval भी लेना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है। आइए पूरी न्यूज़ को पढ़ते हैं। An amber centre call employee in Dubai told Khaleej Time, एक एम्बर सेंटर है दोस्तों, उसने खलीज टाइम को बताया those stranded abroad with expire visa have been granted automatically on their expired residential visa until nine December. ये आज सुबह की न्यूज़ है दोस्तों, जिसमें वन मंथ का ग्रेस भी आपको मिला है। ठीक, however before travelling to UAE they need to apply a pre travel GDRF approval adhere to all RT PCR testing protocol set by the government, the call centre agent explain. यानी कि आपको पीसीआर टेस्ट भी कराना पड़ेगा और जीडीआरएफ का अप्रूवल भी लेना पड़ेगा। ठीक, ट्रैवल एजेंट ने यह भी कहा, who have been trying getting pre approval of residence standard in India, Pakistan for example, have also confirm their clients have granted and automatically visa extension. यानी कि काफ़ी लोगों को जो इंडिया और पाकिस्तान में थे जिनकी वीज़ा एक्सपायर हो गई थी, उनको भी एक ऑटोमेटिक वीज़ा एक्सटेंशन मिल चुका है दोस्तों। बहुत खुशी की बात है। The agent have reiterated that automatic extension are only awarded to Dubai residential visa holder. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा आप कि दुबई के जो वीज़ा होल्डर है सिर्फ उनको मिला है अभी फिलहाल। जो इमारेट्स, अदर इमारेट्स हैं उनका कोई स्टेटस खास नहीं है कि उन्हें मिला या नहीं या मिलेगा या नहीं। होप लग रहा है कि आगे भी मिल सके। ठीक है, रेसिडेंट जो छः महीने से ज़्यादा जिन्हें हो गए हैं वो भी रिटर्न हो सकते हैं। ठीक, आफी अहमद है जो भी मैनेजर, एक मैनेजर डायरेक्टर है स्मार्ट ट्रेवल्स के, उन्होंने बताया in case of expire visa what are notice is other our client those expire visa after June, जिनकी वीज़ा जून और जुलाई के बाद एक्सपायर हुई है उनको एक्टिव वीज़ा दिखा रहा है। Only who have receiving automatic 3 month long extension. Several passenger who has visa expired during the month of May और early June for example are not receive exemption. यानी कि जिनकी वीज़ा जो एक्सपायर हुई है वो जून जुलाई के बाद हुई है, जून या जुलाई में हुई है, तो उनको ये एक्सटेंशन मिल रहा है। या जिनकी वीज़ा जून से पहले हुई है, मई के महीने में हुई है, तो उनको ये एग्जेम्पशन नहीं मिल रहा है, ध्यान रखिएगा। He added even those who have stand stayed outside the UAE of 180 days have receive federal. अगर कोई भी 180 दिन यानी कि 6 महीने बाहर रहा है अपनी वीज़ा के साथ, तो वो आईसीए और जीडीआरएफए के अप्रूवल के साथ रिटर्न कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी एक गुड न्यूज़ है। राशिद अब्बास जो है एक मैनेजिंग डायरेक्टर है आरोहा ट्रैवल के, उन्होंने ये कहा we notice that the system was updated early Wednesday morning, यानी कि आज की सुबह का ये अपडेट है जब उन्होंने चेकआउट करा कि सबकी कुछ लोगों की वीज़ा जो है वो अप्रूवल उन्हें मिल गया है, यानी कि उन्हें ग्रांट मिल गया है दोस्तों। While applying for pre approval this morning we notice that the visa expired date has been automatically extended 9 December. तो बहुत अच्छी बात है, आपकी एक्सपायरी जल्दी खत्म हो गई दोस्तों। ये काफ़ी लोगों को मेरे पास कमेंट आ रहे थे, तो उनके लिए बहुत परफेक्ट आंसर है। He added upon checking with the visa validity website we found that may many have been granted extension, however some visas continues to expire. हालांकि कुछ वीज़ा एक्सपायर भी दिखा रहा है, लेकिन काफ़ी सारों को, ज़्यादातर को परमिट मिल गया है। तो बहुत खुशी की बात है, ये अपडेट मुझे आपको देने थे। अब जैसे ही और कोई लेटेस्ट अपडेट आता है आपको बताने की कोशिश करूंगा। बाकी आप लेटेस्ट जो भी अपडेट्स को चेकआउट करने के लिए दुबई फ्लाइट्स के हवाले से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये अपडेट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस पूरी न्यूज़ को नीचे दी हुई लिंक पर क्लिक करके देख लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगने पर लाइक कमेंट शेयर करिएगा। और पहली बार आए हो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you very much to watching.